नमस्कार, मैं रवीना, MNS news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की कुछ ताजा खबरें। चिखली तिरोड़ा में कंटेनर ने बाइक सवार को उड़ाया, एक युवक ने तोड़ा दम। तुमसा तिरोड़ा मार्ग पर सीमेंट सड़क का कार्य चल रहा था। मार्ग की कछुआ गति से चल रहे निर्माण से कई लोगों को दुर्घटना का शिकार इस मार्ग पर होना पड़ रहा था। गुरुवार को कंटेनर की चपेट में आ जाने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। घटना के बाद गुस्साए लोगों ने डीजल टैंक फोड़कर कंटेनर को आग के हवाले करने का प्रयास भी किया है। मृतक का नाम सरांडी निवासी सेवक रतिराम बदने बताया जा रहा है। वह फर्नीचर का काम निपटाकर अपने घर वापस लौट रहा था। वहीं दूसरी खबर सामने आ रही है, अमित शाह ने राहुल गांधी को किया चैलेंज, कहा सी ए ए में किसी भी नागरिकता लेने का प्रावधान है तो दिखाइए। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार कल विपक्ष पार्टी कांग्रेस पर हमला बोल दिया है और आरोप लगाया है कि नागरिकता संशोधित कानून को लेकर वो लोगों को गुमराह कर रहे हैं। उन्होंने राहुल गांधी को चैलेंज देते हुए कहा कि अगर इस एक्ट में एक भी जगह किसी की भी नागरिकता लेने का प्रावधान हो तो दिखाइए। उन्होंने यह भी स्पष्ट किया कि इस कानून में नागरिकता बनाने का कोई प्रावधान नहीं है। उन्होंने अल्पसंख्यकों खासकर मुस्लिम भाइयों से कहा कि वे सी ए ए को पढ़े जो अब सरकार की वेबसाइट पर उपलब्ध है। वहीं तीसरी खबर सामने आ रही है, प्रकाश जावड़ेकर का राहुल गांधी पर हमला बोला है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी के बयान जिसमें उन्होंने नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन और नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को हिंदुस्तान की गरीब जनता पर लगाया गया टैक्स बताया था और राहुल गांधी के इस बयान का जवाब देते हुए अब केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने उन पर हमला बोलकर कहा है कि राहुल गांधी कुछ भी बोलते रहते हैं और लगातार झूठ बोलते हैं। राजस्थान की कांग्रेस सरकार का जिक्र करते हुए जावड़ेकर ने कहा कि राहुल गांधी को राजस्थान जाकर अपनी सरकार को सुधारना चाहिए और ऐसे बेतुके बयान देने बंद कर देना चाहिए। फिलहाल वक्त हो चुका है ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद बने रहिए MNS news के साथ। नमस्कार।